श्री गनेशा यनमाहा, ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है, चंदरमा मन के कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंदरमा की स्थिति ले कर आती है, और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारी रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभ दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपके पहले भाव में लगनस्थान में यानि आपकी राशी में ही रहेंगे जी हाँ चंद्रमा की ये पोजीशन आपके लिए काफी अच्छी रहेगी इसका मतलब ये दिन आपके लिए बहुती बढ़िया जाने वाला है इस समय में आपकी हर परसन रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजीटिव सोच के साथ आज की दिन की सुरवात होगी इस दिन आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी मिल सकती है जी हाँ कुछ ऐसी खुशकबरी मिल सकती है जिसकी आप या तो वेट करेते या तो आपने उसके बारे में सोचा भी नहीं था इस समय में आपको पारिवारिक सुक मेलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी इस समय में आने की संभावना है ये समय नोकरी करने के लिए उत्तम है जी हाँ नोकरी पेशा लोगों के लिए समय बढ़िया रहेगा इस समय में अगर आपको निवेश करना है तो निवेश्ट जरूर करें क्योंकि चार गुना फल तक इस समय में आपको प्राप्त हो सकता है। इस वक्त आपकी डेली की इंकम में बड़ोतरी होगी जो लोग डेली में कमा रहे हैं जिनका इंकम डेली में दिखाई दिता है। उन लोगों के लिए ये समय बहुती बढ़िया रहने वाला है। ये समय यात्राए करने के लिए भी बहतरीन है। जी हाँ दोस्तो अगर यात्राए करनी है तो आप जरूर कर सकते हैं क्योंकि इस समय में यात्राए आपके लिए लाबकरी रहेगी। सफलता मिल सकती है। इस समय में आपके पेंडिंग काम पूरे होंगे। काम करने की आपकी जो गती है वो बढ़ेगी। आपकी लगबग सारी चाय इस समय में पूरी हो सकती है। आपको प्रयास करना होगा अगर हम कर्म करते हैं तो ही हमें फलकिया पिक्षा करनी चाहिए। गर बैठे बैठे बिना कुछ किये कोई भी काम नहीं हो सकता। खरिदारी करने के लिए समय अनुकूल रहेगा तो इस समय आप शौपिंग कर सकते हैं कोई बड़ी चीज खरिदना चाहते तो वो भी खरिद सकते हैं शौपिंग करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया है। दोस्तों ये समय स्टूडन्स के लिए भी कापी शुबसावी दोगा, पढ़ाय में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे, इस समय में चंद्रमा की क्रिपा आपको मिल रही है, चंद्रमा आपको एका ग्रता दे रहे है, जिस वज़े से आप कम समय में ज्यादा विद्धा ग्रहन कर स लखोगे, इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रिजल्ट्स आप ला सकते हो, मेहनच जारी रखना ज़रूरी रहेगा, नोकरी के ख्षेत्र में भी आपको प्रशनसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा, मित्रों के बीच आपका उठना बैठना इ आपकी बोली में मिठास रहेगी, स्वभाव में गंबिरता रहेगी, इस समय में आप लोगों को जोडने में, अपने काम लोगों से निकलवाने में और लोगों को एट्रेक करने में कामयाब हो सकते हैं, ये समय आपके लिए हर प्रकार से शुब है, लगबग हर शेत्र में आपको इस दिन सफलता मिल सकती है, इस दिन को मंगलमई तरीके से व्यतित कीजिए, इस दिन आपका स्वास्ते भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक रहोगे, स्वस्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब उठाए, इस दि कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीपल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों क मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सपलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिस असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है पर इसकी वज़े से हमें भारी नुक्सान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के entry क में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चपके उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चपके उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे त पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हम मेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी प प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लि सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद